दोस्तों, हम आपके लिए लाए हैं Nokia का सबसे सस्ता स्मार्टफोन G11 Plus लॉन्च हो गया है। दिया गया है 50 मेगापिक्सल कैमरे के साथ। आप जानिए, हम आपको इसके बताते हैं कुछ फीचर्स। Nokia G11 Plus, Nokia ने अफोर्डेबल स्मार्टफोन G11 Plus को लॉन्च कर दिया है। इस स्मार्टफोन में 5000 mAh की बैटरी है। अब हम आपको यहाँ बता रहे हैं इसके कुछ फीचर्स। कुछ महीने पहले एच एम डी ग्लोबल ने अपना बाजार एंड्रॉयड बाजार स्मार्टफोन भारत में लॉन्च किया था। इस कंपनी ने Nokia G11 नाम दिया। अब कंपनी के ने इसके नए अवतार G11 Plus को पेश किया है। हालांकि प्लस होने के बावजूद इसमें ओरिजिनल मॉडल से ज़्यादा अपग्रेड नहीं किया गया है। Nokia G plus specification के बारे में हम बताते हैं आपको। Nokia G plus में 6.5 इंच का एच डी स्क्रीन दिया गया है। इसकी स्क्रीन रेजुलेशन 720 इंटू 1600 पिक्सल की है। इसमें कंपनी ने 90 हर्ट्ज का और रिफ्रेश रेट 180 hertz touch sampling rate दिया है। कंपनी ने फ़िलहाल इस फ़ोन के प्रोसेसर के बारे में जानकारी नहीं दी है, जो कि कंपनी का की तरफ से एक बैड इफेक्ट पड़ता है मोबाइल पर, मोबाइल की जानकारी पर। लेकिन माना जा रहा है कि इसमें octa core U N I S O C T six zero six processor दिया गया है। इस स्मार्टफोन में four G B RAM, sixty four G B की इंटरनल मेमोरी दी गई है। इंटरनल मेमोरी को माइक्रो एस डी कार्ड ला स्टाल की मदद से 512 जी बी तक का बढ़ाया जा सकता है। फोटोग्राफी की बात करें तो इस फ़ोन के रियर में डुअल कैमरा सेटअप दिया गया है। इसका इसका प्राइमरी कैमरा 50 मेगापिक्सल का है। इसके साथ 2 मेगापिक्सल का सेकेंडरी लेंस दिया गया है। फ़ोन के फ्रंट में सेल्फी और वीडियो कॉल के लिए 8 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है। ये स्मार्टफोन एंड्रॉयड 12 पर काम करता है। कंपनी ने कंफर्म किया है कि इस डिवाइस को 2 साल तक ओ एस अपग्रेड और 3 साल के सिक्योरिटी अपग्रेड दिया गया है। इस फ़ोन में four hurt four thousand M H की बैटरी दी गई है। अब Nokia फ़ोन की हम आपकी Nokia फ़ोन के G11 Plus की कीमत और उपलब्धता के बारे में आपको विस्तार से बताते हैं। Nokia G11 Plus का चारकोल ग्रे और ब्लैक ब्लू कलर ऑप्शन में दिया गया है। कंपनी ने फ़िलहाल इस फ़ोन की कीमत को लेकर कोई जानकारी नहीं दी है, लेकिन जानने जानकारों का कहना है इसकी कीमत 150 डॉलर, जो कि भारतीय रुपए में बारह हज़ार रुपये हो सकती है। ये मैंने आपको बताया Nokia G11 Plus के बारे में, इसके फीचर्स। एक बार फिर छोटा थोड़ा सा शॉर्ट में ब्रीफ बताते हैं हम आपको। इसका सिक्स पॉइंट फाइव इंच का एच डी स्क्रीन दिया गया है और सात सौ बीस गुणे सोलह सौ पिक्सल का स्क्रीन रेजोल्यूशन दिया गया है और रिफ्रेश रेट है 180 हर्ट्ज टच सैम्पलिंग रेट दिया गया है। इस और इसमें octa core Unisoc T six zero six processor दिया गया है। स्मार्टफोन में फोर जी बी रैम और sixty four G B internal memory दी गई है। इस फ़ोन को चला करके आपको काफ़ी अच्छा लगेगा और इंटरनल मेमोरी को माइक्रो एस डी कार्ड स्टाइल की मदद से पाँच सौ बारह जी बी तक आप बढ़ा सकते हैं और अपने डेटा इसमें रख सकते हैं। फोटोग्राफी की बात करें तो इस फ़ोन में रियर और डुअल कैमरा सेटअप दिया गया है और ये फ़ोन आपको फाइव थाउजेंड मेगा हर्ट्ज की बैटरी दी गई है, जिससे आपको कोई दिक्कत नहीं होगी और आपका मोबाइल चलता रहेगा। इसी तरह वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, बेल आइकन जरूर दबाएं। मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो में नए जोश नए जानकारी के साथ। नमस्कार।